सब्सक्राइब करें my channel technical Shiva number one और बेल के आइकॉन को दबा दें।
Hello friend, welcome back my YouTube channel technical Shiva number one देख रहे हैं। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लें और वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन पे आपको हमारे Telegram channel की लिंक मिल जाएगी, जाके जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि टॉस के बाद जो final update team grand league head to head की टीम जो प्राइम टीम आती है वो आपको यहीं पर मिलती है। तो आप यदि ग्रैंड लीग की टीम बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखते हैं, आपका ही फ़ायदा होगा। और यहाँ पे मैंने देखिए, मैंने पहला जब ओडीआई मैच खेला था तो मैंने विजन इलेवन पे हंड्रेड परसेंट विनिंग किया और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी विनिंग हंड्रेड परसेंट प्रॉफिटेबल थी। और यहाँ पे मैंने सोलह हज़ार इन्वेस्टमेंट किया था, जिस पे मैंने यहाँ पे टोटल ट्वेंटी एट थाउजेंड की प्लस की। तो जो भी ये वीडियो देख रहा है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यदि आप हेड टू हेड खेलते हैं तो आप विजन इलेवन पे खेलें, क्योंकि विजन इलेवन पे लेस कंपटीशन है जिस पे जीतने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। और यदि आप मेरी टीम से खेलते हो तो जीतने के चांसेस और भी हाई हो जाता है आपका, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पे मैंने कल एक प्रेडिक्ट किया था लिटन दास के ऊपर कि लिटन दास यहाँ पे सेल मारा था, मैंने आपको देखा होगा कि एक भी पॉइंट नहीं देगा, जीरो पे आउट होगा। आप सेल यदि आप एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको पता होगा, नहीं करते तो वीडियो दे सकते हो, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू का एक शेयर था, यहाँ पे मैंने एक शेयर लिया और जस्ट डबल पा जीरो पे आउट हुआ, देख सकते हो फाइनल प्राइस जो थी जीरो, एक भी पॉइंट नहीं दिया और यहाँ पे मुझे डबल का प्रॉफिट हुआ। तो आइए चलते हैं आज के प्रेडिक्शन की ओर। तो वीडियो जरूर देखते रहें यदि आपको ग्रैंड लीग की ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम बनाना सीखना है कि ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनाते हैं, प्राइम टीम आप कैसे पा सकते हो, तो वीडियो लास्ट तक देखें, आपके लिए बहुत ही फ़ायदा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट मैच देखिएगा, पिच कंडीशन शेर बांग्ला स्टेडियम का 250 के अकॉर्डिंग मैच जाता है। ये स्पिनर को सपोर्टेड करता है, लेकिन पिछले मैच पे यहाँ पे एक्स्ट्रा एडवांटेज जो मिला वो फास्टरों को मिला। ये मेहदी हसन मिराज ने देखा, आप चाहे यहाँ पे मुस्तफ़िज़ुर रहमान को देखा होगा, बहुत ही अच्छी बॉलिंग की है, ठीक है। लास्ट थ्री मैचेस के इस ग्राउंड पे आप रिकॉर्ड दे सकते हो, ये ओडीआई का है और ये है टी ट्वेंटी का, ठीक है। तो आप देख सकते हो स्पिनरों ने ज़्यादा विकेट लिए है पेसर के मुताबिक मुताबिक यहाँ पे दोनों टीमों ने सिक्सटीन विकेट खोए, जिस पे स्पिनर ने दस और पेसर ने छः विकेट लिए, ठीक है। बांग्लादेश के टीम प्रीव्यू की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले प्रॉपर इलेवन जो तमीम इकबाल 52 रन पे मारा था, लिटन दास जीरो पे आउट हुआ, शकील और हसन, बहुत लोग इन्हें इस बार ड्रॉप कर रहे हैं, लेकिन ये आपको बता दूँ श्रीलंका के हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है। वेन्यू रिकॉर्ड जो है वो 50 के एवरेज है, हेड टू हेड रिकॉर्ड जो है वो 45 का एवरेज है, साथ ही विकेट भी लेके गया है। तो बंदा ग्रैंड लीग हो या हेड टू पे बहुत अच्छे कैप्टन ऑप्शन रहेगा। जरूर पिछले मैच पे 15 रन मारा और 10 ओवर पे चौवालीस रन दे के एक विकेट मारा लिया, ठीक है। मुस्तफ़िज़ुर रहीम का जो है एवरेज रिकॉर्ड जो है थर्टी का एवरेज है और पिछले मैच पे 84 रन की पार, यहाँ पे अच्छी पारी खेली। एम मिथुन है, जीरो रन पे आउट हुआ। फिर महमूदुल्ला है और यहाँ पे 54 रन अपने यहाँ पे पॉइंट एक बॉल बॉलिंग भी किया, एक बॉल बॉल यहाँ पे चौवन रन एक रन दिया। अफीक हुसैन है 27 रन। एम सफ़ीउद्दीन, यहाँ पे मैंने आपको बताया था सफ़ीउद्दीन एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे ग्रैंड लीग पे कैप्टनसी के लिए भी, क्योंकि ये इनकी बॉलिंग भी आती है, बॉलिंग से भी अच्छे रन मार सकते हैं और तेरह रन मारे और साथ ही दस ओवर उनचास रन दो विकेट भी लिया है। मेहदी हसन मिराज को मैंने आप बोला था बहुत ही कम लोग, करीब ट्वेंटी थर्टी परसेंट लोगों ने लिया था और दस ओवर में सबसे ज़्यादा चार विकेट निकाला। टी अहमद की अच्छी खासी पिटाई हुई, लेकिन इस ग्राउंड पे इनका भी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, बारह मैचेस पे बाईस विकेट लिया है। एम रहमान ने भी बहुत अच्छा, जो जैसा कि वेन्यू रिकॉर्ड है इनका इस शेरे बंगला स्टेडियम पे, तो वैसे ही इन्होंने बॉलिंग की और बहुत ही अच्छी अठारह इनिंग पे इकतालीस विकेट, अब उन्नीस इनिंग पे इन्होंने चौवालीस विकेट ले चुके हैं। ठीक है, टीम ब्रेकअप की बात करते हैं, यहाँ पे कौन से मेन बैट्समैन हो सकते हैं जो यहाँ पे तमीम इकबाल, शकीबुल हसन और महमूदुल्ला रहेंगे। ठीक है, प्लेयर स्टेट आप देख सकते हो, यहाँ पे एम रहीम का आप देख लें, वेन्यू रिकॉर्ड ट्वेंटी नाइन का अब तो थर्टी प्लस का हो गया। पिछले मैच में बहुत ही अच्छी बैटिंग की, हेड टू हेड रिकॉर्ड पहला ही मैच था, जीरो पे आउट हो। वेन्यू रिकॉर्ड भी इनका खास ज़्यादा अच्छा नहीं है। तमीम इकबाल का थर्टी, वेन्यू रिकॉर्ड भी बहुत ही अच्छा है, इसलिए मैंने इन्हें बोला था कि ग्रैंड लीग में आप कैप्टनसी ज़रूर चॉइस करवाइएगा। महमूदुल्ला पिछले मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग बैटिंग की है और 50 प्लस का स्कोर लिया, यहाँ पे बॉलिंग भी किया उन्नीस इनिंग पे इन्होंने और जिसमें नौ विकेट लिया। ठीक है, वेन्यू रिकॉर्ड भी थर्टी फाइव का है, इसलिए मैंने बोला था कि आप ज़रूर लेके जाइएगा। और एस सरकार जो है यहाँ पे इस वेन्यू पे फोर्टी प्लस का एवरेज है जो बहुत ही अच्छा माना जाता है और इस हेड टू हेड पे भी ट्वेंटी एट का है। पह, पहला मैच नहीं खेले थे, शायद ही मैच खेलें क्योंकि प्रिपेयर इलेवन बहुत ही अच्छी है। और मैं मिथुन का मैंने आपको बता दिया था जो ओडीआई मैचेस पे इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। Shakibul Hasan head to record thirty four के लगभग है और ट्वेंटी वन इनिंग में फिफ्टीन विकेट, वेन्यू रिकॉर्ड भी थर्टी नाइन और फोर्टी के है। ठीक है, एम हुसैन जो हैं आप दे सकते हैं, मेहदी हसन आप दे सकते हैं, एफ हुसैन का आपने देखा होगा पिछले पिछले मैच पे। ताकि अहमद बारह इनिंग पे ट्वेंटी टू विकेट जो सब मैंने बताया था और वेन्यू पे एट्टीन विकेट पे फोर्टी वन, अब उन्नीस ओवर वेन्यू खेल लिए हैं। और एम रहमान पे नौ इनिंग पे फिफ्टीन विकेट, तो एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। एम सैफुद्दीन जो पिछले मैच पे अच्छी बॉलिंग की है। मेहदी हसन मिराज का मैंने देखा था, यहाँ पे आपको बताया आठ इनिंग पे नौ विकेट, लेकिन वेन्यू पे रिकॉर्ड इनका बहुत ही अच्छा था, छः मैच पे ग्यारह विकेट, अब सात मैच पे पंद्रह विकेट हो गए, तो जस्ट डबल का रिकॉर्ड हो गया एस इस्लाम। ठीक है, श्रीलंका के पिछले वन अप वार्म अप मैच पे बहुत अच्छी परफॉर्मेंस किया था डिकवेला मेंडिस ने, लेकिन इस मैच पे इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिया। श्री करुणा रत्ने ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस किया, शायद एक आध चेंजेस होने की उम्मीद है, तो देखते हैं। अखिलेश धनंजय हैं जो पिछले मैच पे दो ही ओवर खेले वार्म अप मैच पे, जो पिछले मैच यहाँ पे नहीं खेले थे, तो आने के चांसेस धनंजय के भी लग रहे हैं। कुछ चेंजेस होने की उम्मीद है कि श्रीलंका कुछ चेंजेस कर सकती है। यहाँ पे गुना तिलक के मैच देखे ट्वेंटी वन रन, दो ओवर में एक विकेट, कुशल परेरा थर्टी रन। फिर यहाँ पे डिकवेला का यहाँ पे खेलने के चांसेस अब बन रहे हैं। कुशल मेंडिस हैं ट्वेंटी फोर, डी सिल्वा हैं नाइन रन और दस ओवर में तीन विकेट लिया है ट्वेंटी फोर्टी फाइव का। एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे captaincy vice captaincy head to head हो या एसएल के लिए, स्मॉल लीग के लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप जरूर पिक करवाइएगा इन्हें। धनुष सनाका है, ओवर नहीं किया और शायद ही करेंगे, ठीक है। डब्लू हसरंगा है, इदु उदाना है, फिर उसके बाद एल संडकाना है, मैंने आपको बताया था इन्हें ज़रूर लीजिएगा डी चमीरा के अकॉर्डिंग। तो सनका संडकन इसलिए मैंने इन्हें बोला था ये चाइना मैन बॉलर हैं और स्पिनर को जैसे ये ये पिच सपोर्ट कर रही है, इसलिए मैंने बोला था। डी सिल्वा भी जो बॉलिंग की है स्पिनर हैं, इसलिए इन्हें बोला था कि ओवर करने के ज़्यादा चांसेस इनके हैं, तो बॉलिंग भी ज़्यादा की आपने देखा, ठीक है। हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लीजिए, कुशल परेरा फोर्टी का एवरेज है, आप भी लेके जाइएगा। डिकवेला का head to head record twenty nine का है और यहाँ पे गुना टिक गुना टिकलका का भी यहाँ पे परफॉर्मेंस जो है ट्वेंटी वन का है। डिसिल्वा का है जो नाइन का एवरेज है, पिछले मैच पे तीन विकेट जरूर लिए, तीन इनिंग पे चार विकेट। और ये हेड टू बैटिंग से तो इतना अच्छा नहीं था, लेकिन बॉलिंग से ज़रूर विकेट निकाले थे, इसलिए मैंने इनके साथ गया और आपने देखा तीन विकेट भी निकाला। कुशल मेंडिस हैं यहाँ पे नौ इनिंग में फोर्टी थ्री का एवरेज है, पिछले मैच में ज़रूर इतनी अच्छी पारी नहीं खेली, लेकिन एक अच्छा रिकॉर्ड है, आप ज़रूर लेके जाइएगा। जो पिछली टीम आपने बनाई थी वही टीम एक आध टीम आप इस पे भी बनाइएगा, क्योंकि श्रीलंका इस मैच पे जीतने के इरादे से उतरेगा और चेंजेस भी करेगा। और ये मैच जहाँ तक है श्रीलंका जीत भी जाए, ठीक है। धनुष सनाका है, इदु उदाना है, अपने फर्स्ट मैच पे दो विकेट निकाला था, इस मैच पे भी विकेट निकाला। डब्लू हसरंगा बैटिंग से तो नहीं, ट्वेल्व की एवरेज थी, लेकिन इस मैच पे अच्छी खासी बैटिंग की और यहाँ पे दो इनिंग पे ग्यारह ओवर पे एक विकेट भी निकाला था, ठीक है। डी चमीरा हैं, दो मैचेस पे चार विकेट लिया। अखिल धनंजय चार हेड टू मैचेस पे छः विकेट। यदि आज, आज के मैच पे यदि खेलते हो तो आप ज़रूर लेके जाइएगा, एल संडकान को आप लेके जाइएगा, ठीक है। श्री करुणा रत्ने है। फिर तो यहाँ पे आप टीम देखिएगा, आप 10 लाख रुपए जीत सकते हो यदि वीडियो लास्ट तक देखेंगे तो। अब यहाँ पे टीमें बनाना आप सीखें, ग्रैंड लीग की टीमें कैसे बनती हैं। काफ़ी लोग एम रहीम को मैंने किया, यहाँ पे मैं जो फर्स्ट टीम बनी है वो बांग्लादेश के अकॉर्डिंग बनी है कि बांग्लादेश को फिर मैं जिता रहा हूँ। और बांग्लादेश को क्यों लिया हूँ ये आप टीम दे सकते हो। डी सिल्वा है, डब्लू हसरंगा है, महमूदुल्लाह को लिया हूँ, ठीक है, इदु उदाना है, फिर एम रहमान है। उदाना की जगह आप चाहो तो एल संकारकन के साथ जा सकते हो, एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे वो। क्यों रहेंगे वो? बॉलिंग अच्छी कर लेते हैं, चाइना मैन बॉलर है, मतलब स्पिनर है, और स्पिनर यहाँ पे ज़्यादा ही फेवर कर रही है, ठीक है। पहली टीम हमारी ये ग्रैंड लीग की टीम है, जो आपको यहाँ पे टीमें दिखा रहा हूँ ये ग्रैंड लीग की टीम ही है। सेकंड टीम है कुछ ऐसे बनने वाली है डब्लू हसरंगा के साथ। यहाँ पे ये टीम जो है ये एवरेज टीम ग्रैंड लीग की है, ठीक है। शकील हसन को कैप्टन, वाइस कैप्टन गुना टिकला को मैंने गया, ठीक है। फिर यहाँ पे थर्ड टीम जो है, फिर मैं यहाँ पे शकीब अल हसन के साथ गया, फिर यहाँ पे वाइस कैप्टन कुशल परेरा के साथ गया। डी सिल्वा भी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड इनका अच्छा नहीं है बैटिंग से, इसलिए मैंने इनके साथ नहीं गया, ठीक है। यहाँ पे एम रहमान जो हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, एल संडकाकन, फिर मेहदी हसन मिराज। आपको बता दूं एक ग्रैंड लीग के अच्छे पिक रहेंगे। Taskin Ahmed head to head record तो इतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन वेन्यू रिकॉर्ड बहुत अच्छा। पिछले मैच पे अच्छी खासी पिटाई हुई इनकी बॉलिंग से और विकेट नहीं लिए रहे, इसलिए काफ़ी लोग उन्हें नज़रअंदाज करेंगे। तो एम सफ़ीउद्दीन की जगह आप चाहो तो उनके साथ जा सकते हो, एक अच्छे ग्रैंड लीग के पिक हो सकते हैं। ग्रैंड लीग के आप किन्हें यहाँ पे महमूदुल्लाह रहेंगे, पहले मैच पे खेले हैं तो इस मैच ये प्रिडिक्स है कि आज अब ये सेकंड मैच वो फ्लॉप होंगे, ठीक है। फ्लॉप कौन सा प्लेयर होगा जो पिछले मैच पे चला, ठीक है, उस इस मैच पे कुछ एक आध जो मैं फ्लॉप करवा रहा हूँ। एम रहीम भी यहाँ पे फ्लॉप साबित हो रहे हैं हेड टू हेड पे, ग्रैंड लीग पे। यदि आप चाहो तो आप कुछ ग्रैंड लीग की हट्टी हट के टीम बनाना चाहते हो तो एम रहीम को भी आप ड्रॉप कर सकते हो। आपने देखा होगा 29 का एवरेज है, 30 का एवरेज। महमूदुल्लाह का उससे बेटर है, तो आप चाहो तो महमूदुल्लाह के साथ आ सकते हो। क्यों? क्योंकि ये बॉलिंग भी करेगा बंदा, विकेट ले लेता है, तो अच्छे ऑप्शन रहेंगे। लेकिन क्योंकि स्पिनर बॉलर है, ठीक है, यदि फास्टर पीटर जाते हैं तो स्पिनर पे महमूदुल्लाह बॉलिंग करने आएंगे, ठीक है। लेकिन एम रहीम है यहाँ पे विकेट से पीछे कैच लेके विकेट दिला सकते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग आप जो आपका दिल कहे, दिल की सुनिएगा और अपनी टीम बनाइएगा। तो ग्रैंड लीग की कुछ ऐसी टीमें बन सकती हैं। और यदि वीडियो लास्ट तक देखे होगे, venue record, head to head record देख के, तो अपनी अच्छी टीम बना सकते हो। और ऐसी ही ग्रैंड लीग की टीम बनती है और PRIME TEAM आप धीरे धीरे ऐसे ही सीखते रहें तो आप एक दिन अच्छी टीम बनाना सीख जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अपने फ्रेंडों पे शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और यदि न्यू विजिटर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.